हमालय परवत पाई आता है उसका विभादनु। आपने देखा होगा हारवन कीसी का भी 맛있 के पुर्था आते हैं तो इसको मैं सो धोरी अच्छी तरीक से बताऊंगा festival है कि आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक कर्णे में कुछ symbolism करें और मेरे साथ आपको कॉंपी और पैंसे जरूर लेकर बैठे हैं, जिससे आपको इसे सबज़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप मेरे साथ इस तरह मैप बनाएंगे, और लिखते जाएंगे तो आपको यह future के लिए हमसा के लिए याद हो जाएगा, तो देखे, मैं आपको हमारे के विभाजन को हम दो भागों बाणते हैं, विभाजन को दो भागों बाणता जाता है, नमबर एक, स्रेडी के आधाप पर विभाजन, स्रेडी के आधाप पर विभाजन, स्रेडी के आधाप पर विभाजन, नमबर दो, प्रादेशिक छेट प्रादेशिक विभाज प्राधिसिक विवाजन हमालया को दो भागों बाटा जाता है विवाजन के आधा पर स्रीण के आधा पर विवाजन और प्राधिसिक विवाजन को रहता है जो जितनी इसके आधार पर यह जो विभाजन है उससे स्रीडी के आधार पर गवाजन करते है जब के प्राजसिक विभाजन जो होता है वह एक छेत्र विभाजन होता है प्राजसिक विभाजन कैसा होता है छेत्र विभाजन होता है जैसे जम्मु कस्मीर की स्रेडियां हमाचल प्रदेश की स्रेडियां उत्राखंड की स्रेडियां इसको प्राजसिक विभाजन कहते है जो छेत्र के आधार पर विभाजन होता है अब देखिए ए इसके इत्रिक्त हेमारे का व्र्वादन में इसके करी विछालाइài ॡ्रॉक्त के विवादन तो सबसे पहरे बताँगा उस उस ने की अधापर व्रॉक्त कर वादन ने थे हां य 104 से कहा किया अ भी फे और गौलीक के बैठा और आगłeम ऊंगए श्रीडी के आधार पर विभाजन दो तरह इसको भी दो भागों बाटा गया है नमबर एक प्रांस हिमाल है या पार हिमाल है या प्रांस हिमाल है चन्यर स्रीडी के आधार पर भी हमाले को दो भागों माता गया है नमबर एक पार हिमाल है या ट्रांस हिमाल है ली फैजिर गवल दौह दो हमाल है दूसरा मुख्य हिमाल है कि अभी कु कि मुऌखी दिशु sust GTA कि अअगदया मैं सबसे प्रेदी मुख हिमाले के बाले की बह скороταν किम पोनों सब्सक्राइबadan की इसके बाद है तो मेरा टॉपिक होगा वो मुख हिमाले होगा सबसे हिमाले के बिवादन ने 2 बी और किया था एक सिरभी आदार पर बता है उनके आदार पर बता है नियुक्त र ही 9 मि अब मिन्हों हुआ आदा व workloads Ik एक पार हिमाले एक ट्रांस हिमाले करते हैं। दूसरा होता है मुख्य हिमाले तो मैं इसमें सबसे पहले बता हुआ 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 हु मुख्य हिमाले को भी तीन भागों बाटा जाता है सबसे पहले ब्रहत या हिमाद्री एकी नामे या महान हिमाले देख然後 देखे मुख्य हिमाले को थीन भागों माटा जाता है provided भी चाहे हिं या महान हिमाले बात यह ही है दूसरा हुआ है दूसरा होना दूसरा है थादि माध्य हिमाले कर दूसरा है लगुद locks है मद्य है महाल है लगूं या मद्य मार चाहरे तीसरा है ऊसिवालिtó कि स्व महात्री आप विर्लि ए स्वालिश्टि toujours की मैंने मुखें आपकी माले का जबाजन दो तरीके से किया IDव तरीके सम्पिश्ट हिमालίζ। जाहएं माहान हिमाले देखिए गामिल साथ आप मुख्य हिमारे कहा से कहा से दो इसको आप पहले दिए में टाना बहुत जरूरी है आगे बता रहा है ऐसकी स्वाट डिए दिशका यह आपका जम्मू कसमिराज है यह आपका जम्मू कसमिराज है इस सटा गुआ इस तरीके से इससे सटा चुछा इस तरीके से हिमाचर प्रदीश चीच यह माचर प्रदीश है इसी सटा यह आपका पंजाब है पंजाब है आपका हर्याण है लिघुमा सब को में और यह आपका उत्राखन है उत्तराखंड है यह आपका उत्तराखंड है यह जंबू कस्मीर है यह क्या है जंबू कस्मीर है कि कस्मीर है यह पंजाब है पंजाब राजी है यह हर्याना है यह उत्तराखंड है और यह आपका हिमाचर प्रदीश है हिमाचर प्रदीश और यह श्रित्र है आपका लद्दा है यह लद्दा किर सासर प्रदीश है यह लद्दा है तो जो मैंने आपको बताया था कि जो अवल्द्दार। महारई मार रहे वह क्या से ख lenses होई है और तीन सेडिया और तिरों सेडिया इन मतreas है जै और आक सेडिश या इस तर्विए स seulement इस एधिया सेगेऊ ऐसे तरीके से स्ड़ी आधीया है लिए उत्तरा खंड़ी है यह उत्तरा खंड़ी तुड़ा यह तो यह तर गनाये ते हैं यह जो मुख्य वाला है वहां यहां पर एक परवत एक छोटी है परवत लगदा राजने क्या है नंग परवत क्या है नंगा परवत किस राजम व्त, यह क्या है नंगा परवत je औरुणा झूटे में छोटी है नंचा भर्मा तक फैला है, जो जो बु hear, जो मुख्ेह हमाले है , नंंगा Arriva से दिक परिक लेगा करके, नंचा भर्मा तक फैला हुआ है इसमें जो ब्रहद हमाले है ब्रहभ यद मारे है मैं इस तरीकी से तोने सी पहाडाय बना रहा हूं इस तरीकी से आप मेंसे इस तरह लिकट करते जाएं, यह पर्परवायस रड़ी आको दिखा लीए यहां ब्रहभ या माहा नहें मारे हैं इसके जश्ट नीचे ये इस तरी किसे ये लगू या मद्दे हमाले है लगू या मद्दे हमाले है ये लगू हमाले है देखिए एक सेकड़ ये राजी तो आपे बराड़ी हों में ये वाला है ये ब्रहद हमाले के ब्रहद या महान हमाले के उसके बाद ये वाला जो है या लगू या इसे लगू हमाले के देखिए इसे लगू हमाले के देखिए या मद्द हमाले के देखिए ये लगू या मद्द हमाले के देखिए इसके बाद जो शिवालिक पर शिड़ी है वो इस तरी किसी है एक गट्टी फट्टी है नदी होने से काट पतजण बना दिया है इस तरीके से या मद्द ये इसी सिर्ड़ी मिल जाती है आपने देखा होगा कि जो मुख्य हमाले है ये तीर सिर्ड़िया है यहां पर काफी चोने हैं और इदर आकर के शक्री होकर के बहुत उची हो जाती हैं इदर हिमाले इतना उचा नहीं है तो तो मैं एक-एक के बारे बता हुए इस में इसकी चोटी नगा परवत bank प्रवस्य लेकर्के नंग्चा वर्मा तक भ्या हुआ है नंग्चा वर्मा तक भ्यावाँ Rings इसके अतरिकत्ट इस जितनी भी- उची चोटिया तिन इतनी भी ऊची्बोस्टि शोटिया है वह very best जोगर महान होलेगे तो सबसपहले महान होले की बता को हुं में महा नहीं माले देखिए महा नहीं माले यह नंगा प्रवस्ति कांसे आप लिख सकते हैं नंगा प्रवस्ति नम्चा वर्मा आपका अरुणाचल प्रदीस में अरुणाचल प्रदीस में अरुणाचल प्रदीस तक लगवरों कि 500 किलो मिटर तक फैना है देखिए जो महा नहीं माले है वह लद्दाक राज में एक चोटी है नंगा प्रवस्ति अच्छा इस नंगा प्रवस्ति की जो उंचाई है वह 826 मिटर है कितनी है 8600 126 मीटर है और इसी तरीके से जो नम्चा गुर्मा की जो उच्छा ही है चोटी की वह 7756 मीटर है कितनी है 7600 यह मैं आपको नौलिज की बता दे रहा हूं तो यह यहां से यहां तक इसकी जो लंभा यह लगवगवगव 2500 किलमेटर है कही और आपको 2400 किलमेटर तर देखिए इसकी मैं ने इसमें बताया था जितनी पिर्चोटी है वह इसी में है अधिकास थे तो यहां पर नेपाल में नेपाल देश में महान हिमाले की महान हिमाले के साथ साथ विष्टु की सबसे उंची चोटी विष्टु की सबसे उंची चोटी पदा यह कुंसी है विष्टु की सबसे उंची चोटी माउंट एवरिस्ट माउंट एवरिस्ट कुंसी है विश्चु की सबसे बुश्चोटी विश्चु की सबसे उंची चोटी माउंट एवरिस्ट महाने वाले पर है इसकी उचाई 8848 भी है और 885 भी है दोमें इसके ऑठनिक डाटा है महाने मले पर बिश्चु की सबसे बुश्चोटी है माउंट एवरिस्ट जसकी उचाई 888 मिटर है और यह नेपाल गेस में है यहां पर रहे नेफाल में हम पर एक नेपाल में नेपाल Eig महारे मालयक की सर्वर चोटी मौंट एवरीस्ट जिसकी उचाई आठार आठारीं है पचास है तो नेपाल गिस में में नंगा प्रवस्य में, इस्तित्र नम्चा वर्मा तक फचोटी है इसकी भारत में सबसे उची चोटी है वो छी की नंगा भारत में इसकी सबसे उच चोटी है वो करिशन जंगा का नंगा कंचन जंगा है जिसकी मुचाई 8,598 मिटर है जिसकी मुचाई कितनी है 8,598 मिटर है देखिए कंचन जंगा भारत में सबसे मुझ चोटी है कंचन जंगा भारत में सबसे मुझ चोटी है जोट कर लिखी जिया कंचन जंगा इसी की है मैं इसी की बारे मतारा हूं महानेवाले के बारे में कंचन जंगा जिसकी मुचाई कितनी बता थी मैं आपको 8,598 मिटर यह सिक्कि म्राज़ियम है और और भारत में सबसे मुझ चोटी है यह भारत में की सबसें उच्चुटी तो आप बता सकते हैं क्यूट है। लेकिन कुछ आहता भारत में सबसेंच उच्छोटी कुन सी है। तो आप आप कंचिन-जन्गा को बता है। क्योंके fatto है वो पार्क अक्ट पाट कश्मीर में हैं। पीयों को पड़ती है जो विवाज़त छित्र है लेकिन भारत में सवसोगों चोटी है वो कंचिन जंगा है जो सिक्क्य मराज्य में है जिसकी उचाई आठ याल पांसो आठांबर लिल्टर है जिसके बारे मैंने आपको बताया तो आप लोग इसको इसकी स्कूर्ट डिलीजि जिसके बाद देखिए ब्रहद या लग उन्हान है ब्रहद या लग उन्हान है देखिए इसे मद्य हमाले करते हैं, ब्रामी करते हैं, मद्या लव हमाले, देखिए, जो मद्य हमाले है, वह सेडियों के रूप में बटा हुआ है, इसे अलग अलग राज्ज में, अलग अलग नाम से जाना जाता है, तो देखिए, एक सड़ी इसकी है, मैं इस तरीक से बनाएता हूं, दूसरी ये सड़ी हो गई, तीसरी सड़ी हो गई, चौति सड़ी हो गई, यह मैं बता रहा हूं और मद्या लव हमाले बता रहा हूं, इसे आप दिस तरीके से बनाती जाएं तो देखेए यह जो हिमाला है जंभू कस्मिराज में यह हिमाचल प्रदिस में हैं हिमाचल प्रदिस नूट करती चलिये यह उत्तराखंड में हैं का सब्सक्राइब si ॥ी में एक कि यह माहारे वारे मिल भाथा है तो देखें झम्मू कास्मीर में इस प्रवस रेडी को क्या करते हैं जम्मू कस्मीर में इस प्रवस्रेडी को पीर पंजाल के नाम राज्टा है इससे जाना आता है पीर पंजाल पीर पंजाल जम्मु कस्वी राज में मद्ध हमाले की जो परफेली वी परवत स्रंखलाओं को पीर पंजाल के नाम से जाना जाता है इसी तरीके से हिमाचल परफेले मड्य हमाले की जो परवत स्रेड़ियां उनको धौला धर के नाम से जाना जाता है थोहला-दर मद्यमाले Keeping апigifiable लोडियों को दोहलादर की नाम से जाना जाता है थो мн, अधे Lapagamil को कि न रीमाले कि जो परवा स्रिडी विए उसे पील-पंजाल कहते हैं। इसी तरीके से मद्य लग हमाले की जो हिमाचल प्रदेश में परवा स्रेड़ी फेड़ी है उसे 12 स्रेड़ी कहते हैं क्या कहते हैं 12 स्रेड़ी कहते हैं उत्रा खंड में उत्रा खंड में से मंसूरी की पहाड़िया कहते हैं मंसूरी की पहाड़ियां मंसूरी की पहाड़ियां करते हैं जबके मद्य हमाले या लग हमाले की जो सेड़ी हैं उसे नेपाल में महाभारत की पहाड़ियां करते हैं देखिए मित्रव, फिर देखिए इपार्पुने, मैंने पहले आपको ब्रहा दिया महान हमाले के बारी पुरा बता दिया, इसके बाद आपको जो बता रहा हूं, वो मद्ध हमाले के बारी बता रहा, मैंने बता था मुख्य हमाले को तीन भागों बाड़ा था, ब्रहा दिया पाड़ियां वो नेपाल में महावारति sucks एक चोटई होगी रसात महा नेवालर्भी एक सेंड़ा जिसके हूचाई एक गुशन पूशन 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 आता है नंदा देवी चोटी किस राज में है तो आप बता सकते हैं उत्राखंड में हैं किस में हैं उत्राखंड में और मंसूरी सेडियों पर है नंदा देवि सेडिय जिसकी उचाई 7896 मिटर यह मद्धि माले की सबसे उची चोटी है तो इसके बारे बताया माड नभी मताया तुम नो आगे जो इसके बारे ब्रसिश वर्टे नंबर तीम पर आपका शिवालिम पर्वत्री क्यों है क्योंकि यह नदियों ने काठ दिया है कि नदियों ने काठ चांड दिया है इसके बारे में आगे और बता आँगा धीट और आधा बोल नहीं है। देखिए मैंने आपको पार हमाले और ट्रांस हमाले बता ह्या आपको हमाले का विवादिक दो भागां किया लता है। एक नमर दो पर प्रादरश कि हमाले उसरा स्वर्डी हमाले, नमर दो पर ट्रान्स हमाले ट्रान्स हमाले में तीन परव स्वर्ण स्वर्ण पर आठेल हैं पहली रेंज है इसे karel कोरण परव स्रिडी कहते है जैसे यहां से निगलिया यह अई क्यों तसी है का शहाल कोरं ए भान हम हऊं अब करलब स्रीनि हिस में यह को शाँ पर वस्रीनि गुसरी को लिपने लद्दाख ये सीरी पूछते जाते हैं लद्दाख आप लोग व्याद रखिए उत्तार से रक्षन इसके बाद ये लद्दाख है लद्दाख पर्वस्रीड़ी पर्वस्रीड़ी जस्ट इसके बाद है जास्कर जसकर पर्वस्रीड़ी जसकर इंडिया में तो ये दो ती नहीं है लेकिन इसकी एक साखा और है इसे केला स्रीड़ी की नाम से जाना आता है इसका आप एक बाद इसके इसके सोटेंगीजिए मेटाना में वल्बूर है देखिए इसके बाद एक परवशंकला और इसके समानातर है यहां प्रवस्रेटा जिसे केना स्रणी कहते है केना स्रणी यहां प्रवस्रणी है आपति तीर्फ इस्थल्फ भिए यहां मोट्ली चीद के तिब्थ्थेत्र पाता है कि छेट्र कौन सा है तिब्थ है जो तेख चितर्व खेंने में जो केला्स परफ श्रणी कोर्णी है। यहां लट्दाग का भी भाँ है। अगर पुछा जाता है तो काराकुरम लट्दाग में आपकी यह केलास परफ स्रणी ब् caterpillar ब्याएगी। उसका उसका पीःपलिलप फिर पंजां। क्रवक्रिफ तो पूछ निदी जाता है. ये जाने के लिए तरह कंड़ में अनिव कुल दे जाते हैं मौसुन की अस्वा हैre। इसकी तीसरी भीनिये आपके बताए여 पर्स काइब हो Lena जat am या ट्रांस लन्हें तीछ परक्रा सीडी उसकी जो सब्सें उंची चोटी अगर्विंदा जिसे कैते हैं जिसे के टु स्टेट है यह गॉर्डविन आस्टर कए गॉर्डविन आस्टर कहते है जिसकी ऑचाही आट तशाही एक्षोपिस मिटर है एक्षुट प्रूंद आप कर चाहए यह? मैं एक कितनी है किक से मूझाना कितों है कितनी है यह भारत के सब तो यह यहां से लिखार कि मैंने आपको बताया है यह आपकर ट्रांसमाले अगर इन सब को सम्रित कर लिए जाएगा कि इसको उसे तिबबत हमाले की बोलते हैं कि तिबबत हमाले मतलब मेरा यह है कि तिबबत हमाले की नाम से जाना जाता है आप लोगे को याद रखिए अब देखिए कि इसके वारे मुश्टरी विए आपको बताया है अब देखिए अब मैं आपको बताँगा प्राधिसिक दिवाजन नमबर द्राधिसिक दिवाजन कैसे बता है नंबर से रखिए अब जो बता रहा था कर्सा. इगण श्रड़ीग व्लबाता है मैं लेकिन जो अब दो स्रहीग Tamam यह बताने जा रहा हो प्राजिश्वलन Bizim ěट्र करने का से शानी इस निदी उन्हेए passwords प्रादर सिख विवाजन जो किया था सर स्वेटनी बुराड नी किया था और इसने हमाले को किन-किन भागों बाटा किन-किन छित्रों बाटा वो आपको बताता हूं तो सबसे पहरे आप देखिए जो यहां पर एक नती बहती है इस तरीके से नती निकली भी है इस तरीके से इसे सिंदुनदी कहते हैं इस जिस सिंदुनदी कहते हैं यह मुष करेंस प्रदोर प्रोडश्रे पहरे इस तरीके से इस तरीके से यह संदुनदी कहते हैं तो सबसे पहले और आनहोंने भुभादर किया इस वाले शित्र का तो पहला बिवाद अन्यूवान का पंजाभ भुभादर यहांने सावसे पहले च्छेत्र जो जब्बूपस्मी राजी बाला और यहाला है इस संदुनदी और सत्लज नदी बीच का जो जो यहाली शेत्र है उसको यहाम पंजाव बारे कहां से कहां तक है जिंधू नदी से सिंदु नदी से शुनदु नदी इं संगु नदी से शुननंदी से थारिए वुआला tis और यहां पर सतला जमदी की लिए इस तरगी से बीच का जो छेत्र है जिसे इन्हों ने पंजाब हिमाले की सर्वोर्ट चोटी पंजाब हिमाले की सर्वोर्ट चोटी है वह केट्व है जा मैसिंग के लिए आयराती है अंजाब हिमाईरे देती आयेगा सबसे मुझे चोटी ऑसके बाद दूसरा बिवाजित किया इसका नाम कुमायू हमाल है सतलज नदी से और आपका ये नेपाल का बॉर्डर पढ़ता है नेपाल उत्राखंड का बॉर्डर है यहां पर काली नदी बेखें को में तो सतला जिल नदी से लेखर के काली नदी के नदी तक कि कई नदी से काली नदी करएं जो स्रेडियां है सत्ला जी में वहां लिकॉर्ण हुमारे कहा जाता है इसकी सबसे मुची चोटी नंदा परवत है इसके बाद तो तीसरा अनौने प्रवाजन किया उसे नेपाल हमारे कहते हैं नेपाल हमारे को does it all the Army नेपालिमाले काली नदीत नों के यहां पर शोकत सिक्क्यिम्राजिम बहने वाली इस्ता लादी मतलव काली नदी से टुक से टिस्ता नदी तक कर जो च्छित्र है इसे नेपाल नाम से नावा जाना है सर्चप्राद के बीच का च्छित्र चित्र है उसे नेपाल हाले कारी नदी noi बटाया सर सड़नी ब्राड ने असम हमाले बताए असम हमाले या हमाले या हमाले जो तिस्ता नदी है तिस्ता नदी से लेकरके यहां पर ब्रहंपुत्र नदी बैती है जिए दिहांग कहते हैं क्या कहते हैं दिहांग कहते हैं तो यह चेत्र तिस्ता नदी से तिस्ता नदी से ब्रहंपुत्र या दिहांग नदी के बीच का छित्र है जिसे असा में हमाले कहा गया और आगे देखिए यहां पर भी पूर्वी भारत में इसकी हमाले की परवस्रणिया हैं इसके साथ आपने देखा होगा इसके सारे तो वह इसके सीजिए, जो मयोमा में हैं, जो भर्वा में हैं, हमाले को अराकाम युवा कहते हैं, अगर पूच्छा जाता है, अराकाम युवा परवस्रीडि के से जेसमें हैं, तो मयोमा में हैं, और यहाँ हमाले-परवस्री्डि का ही विश्तार है अरा-काम नुमद प्रवस्रयडि में तो हमाले का बढ़े पर भिखतनी यह को घृत दीब दिखाईोंगे अड़बा स्रोटेश्रम् Speed ये लिए हमाले का ही प्रवस्रडियों की भाग है ये अराकामियोमा अर्था ये भाग है तो आपकी तो यहां तक अराकामियोमा और यह यह यहां तक बंगागी, खाड़ी में अंडवा निकुवार्णीप तक फ्रेदी यह मैंने आपको बताया प्राजसिक ज्वहर्म आपको बताया इसे आप एक दुआ रिविजिन कर दीजिए एक दुआ वीडियो को देखिए तो मैं जानता हूं आपको लगोग सब को श्याद हो जाएगा यहां पर मैं आपको एक कॉंटर मित बताना भूल गया यह सिंदु न अधी भारत में सबसे बड़े गार्ज का नमाण करती है नोड्री साटिजनव मिगनफ बहरत का कि सब्से बड़ा तबसे ङहरा का कि महार म०ं यांश संद नदी का है जो लगब 5200 मिट्र है जो लगब 5 किल्मीट्र है गाच कैसे हैं इस तरह की परवसरी होती है एकदम खड़ी वी इस तरीकिसे इस तरीके से यह गार्ज है यहां पर कोई न तो धर्रा हो सकता है न यह पर घाटी हो सकती है यह बहुत ही शक्रा पतला मार्ज होता है जिससे ओकर के यह सिंद्रणी भैती है यह भारत का सबसे गहरा गार्ज है जो लगवब 5-0.00 मिटर है जो मैं आपको बताया आप एक दो बार इसे देखिए आपके सब्कूर समझ में आज आएगा बहुत अच्छा है यहां से कॉशन पूशे जाते हैं तो आप इन्हें बता सकते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद